जिसने भी ये सोचा कि मैं डर गया, वो साला अर्थी पे अपने घर गया। राठौड़!
Hello friends, welcome to my channel. Free Fire में Clash Squad रैंक का एक और नया सीज़न आ चुका है, लेकिन इस बार ग्रैंड मास्टर का टीयर भी ऐड हुआ है। तो जो लोग रैंक मैच में हीरोइक नहीं जा पाते या ग्रैंड मास्टर नहीं जा पाते हैं, वो कोशिश करेंगे कि वो Clash Squad रैंक में जल्दी से जल्दी ग्रैंड मास्टर और हीरोइक पहुंच सके। साथ ही में कई सारे बंदे तो ट्राई करेंगे कि वो ग्रैंड मास्टर पहुंचने की कोशिश करें Clash Squad रैंक में। वैसे तो ये थोड़ा मुश्किल है, लेकिन Clash Squad में हीरोइक पे या फिर ग्रैंड मास्टर पे जल्दी से जल्दी पहुंचने के लिए आपके पास एक best character skill combination का होना ज़रूरी है। रैंक मैच में आपको पता होगा कि अगर आप कोई भी character skill combination लेते हो तो वो किसी न किसी तरीके से आपके उपयोग में आ ही जाता है, लेकिन Clash Squad में ऐसा नहीं होता है। कुछ कैरेक्टर तो ऐसे हैं जिनकी स्किल को Clash Squad में कोई भी काम नहीं है। उदाहरण के लिए आप पलामा की एबिलिटी ले सकते हो, फोर्ड की एबिलिटी ले सकते हो और हमारे यहाँ मीशा की एबिलिटी ले सकते हो। ये एबिलिटी कुछ काम की नहीं है, क्योंकि आप Clash Squad में ना तो गाड़ी चलाओगे, ना जोन के बाहर जाओगे, ना तो फिर आपके पास कोई बैकपैक की जगह कम होगी। तो यहाँ पे इन तीनों का कोई भी काम नहीं है। अब मैं आपको बताता हूँ Clash Squad के लिए Best character skill combination, लेकिन उससे पहले अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो यार, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो और पास में जो घंटे वाला बटन है उसको दबाकर पे सेट कर दो। साथ ही में वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी कर देना। सबसे पहले मेन कैरेक्टर की बात करते हैं, जिसे बोलते हैं हम एक्टिव स्किल कैरेक्टर। तो एक्टिव स्किल में आपको कौन सा कैरेक्टर रखना है, मैं आपको चार ऑप्शन बता रहा हूँ। उन चार ऑप्शन में से आप एक रख सकते हो। पहला है वुकोंग, दूसरा है क्रोनो, ये दोनों रश करने के लिए काफ़ी अच्छे हैं। और तीसरा है ए वन टू फोर या फिर आलोक। जिनको ए वन टू फोर अच्छा लगता है वो ए वन टू फोर यूज़ कर सकते हैं, और जिनको आलोक अच्छा लगता है वो आलोक यूज़ कर सकते हैं। ए वन टू फोर अगर आप यूज़ करते हो तो आपको सबसे पहले गेम में अगर आप कुछ भी गन वन खरीदते हो उससे पहले आपको एक मशरूम जरूर से खरीद लेना, जिससे कि आपकी सौ सौ ए पी की मशरूम हो जाएगी और इसके बाद आप इसको एच पी में आसानी से कन्वर्ट कर पाओगे। इसमें मैंने क्लू कैरेक्टर को ऐड नहीं किया है, क्योंकि क्लू कैरेक्टर Clash Squad में one of the best character है। अगर आपके टीममेट के पास किसी के पास है तो आपको लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपकी स्क्वाड में सिर्फ किसी एक मेंबर के पास क्लू कैरेक्टर होना ज़रूरी है। ये बहुत ही अच्छा कैरेक्टर है। देखिए, अगर आप क्रोनो या वुकोंग का एबिलिटी यूज़ कर रहे हो तो सबसे मेन ज़रूरी है सेकंड स्लॉट में आपको मैक्सिम रखना ही पड़ेगा, क्योंकि मैक्सिम जो मेडिकेट फास्ट यूज़ करता है उसका कोई जवाब ही नहीं है। चालीस परसेंट फास्ट बहुत ज़्यादा होता है, बहुत बहुत जल्दी यूज़ कर लेता है। तो अगर आप ए वन टू फोर या फिर आलोक नहीं रख रहे हो तो मैक्सिम तो रख ही लेना, और ए वन टू फोर आलोक रख रहे हो तो भी आप सेकंड स्लॉट में मैक्सिम ही रखना। थर्ड स्लॉट में आपको रखना है एंटीनो की स्किल। तो एंटीनो की स्किल ऐसी है कि यहाँ पे आपको हर एक राउंड में थर्टी फाइव एच पी एक्स्ट्रा देगा। जैसे कि आप अपने स्क्रीन में देख रहे होंगे मेरी दो सौ पैंतीस एच पी है राउंड स्टार्ट होने के समय, तो हर एक राउंड में आपको दो सौ पैंतीस एच पी मिलेगी। तो ये थर्टी फाइव एच पी कभी कभी मैटर कर जाती है हमारे Clash Squad रैंक में। आपको लगता है कि पैंतीस एच पी उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है तो आप इस एंटीनो की जगह पे जोटा की स्किल भी लगा सकते हो, क्योंकि जोटा की स्किल लगाओगे तो शॉर्ट गन या फिर आप एस एम जी गन से किल करते हो तो आपको इंस्टेंटली फोर्टी एच पी मिल जाएगी। आखिरी और फोर्थ स्लॉट में आपको लगाना है केली की एबिलिटी। केली की एबिलिटी आपको पता होगा कि ये सिक्स परसेंट स्प्रिंटिंग स्पीड को बढ़ा देती है, जो कि हमारे Clash Squad में काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है, क्योंकि यहाँ पे मूवमेंट स्पीड बहुत मैटर करती है free fire में। अगर आपको केली पसंद नहीं या फिर इतनी मूवमेंट स्पीड आपको नहीं चाहिए तो आप लगा सकते हो मोको की एबिलिटी। मोको की एबिलिटी आप लगाते हो तो आप अगर किसी एनिमी को हिट करते हो तो उस पर छः सेकंड के लिए एक टैग आ जाएगा, वो टैग आपको भी दिखेगा और आपके टीममेट को भी दिखेगा। उससे आप किसी एनिमी को ट्रैक भी कर सकते हो कि वो किस तरफ भाग रहा है छः सेकंड के लिए। तो उससे कई बार क्या होता है कि घरों में अगर एनिमी इधर उधर बहुत भागता है, मूवमेंट दिखाता है, तो उससे आप आसानी से उसको ट्रैक कर सकते हो। आपको थोड़ी और ज़्यादा मूवमेंट स्पीड चाहिए तो आप यहाँ पे जोसेफ की एबिलिटी भी लगा सकते हो। जोसेफ की एबिलिटी लगाने से आपकी बीस परसेंट मूवमेंट स्पीड बढ़ जाएगी जब आपको डैमेज लगेगा। उसके साथ ही मैं आप अगर पेट की बात करूँ तो पेट में आपको रॉकी पेट यूज़ करना है। रॉकी पेट यूज़ करने से आपका जो कूल डाउन टाइम है वो कम हो जाएगा और आपका जो कैरेक्टर स्किल है, एक्टिव स्किल, वो जल्दी से वापस से कूल डाउन हो जाएगी और फिर से यूज़ में आ जाएगी। इन सब के अलावा मैं आपको एक स्पेशल ट्रिक बताता हूँ जिससे कि आपको बहुत ज़्यादा फायदा हो सकता है। आपको रखना है अल्वारो की एबिलिटी। आप यहाँ पे देखो Clash Squad में स्क्वाड में खेलते हो तो आपको अल्वारो की एबिलिटी रखना रख लेना है। उसके साथ में पेट में आपको बोस्टन पेट रखना है। तो ये ग्रेनेड में बहुत ज़्यादा वर्क करने वाला है। और फिर अपने टीममेट से बोलना है कि सभी ग्रेनेड जो है वो आपको दे दे, फिर आप ग्रेनेड थ्रो करना या फिर अच्छे से ग्रेनेड थ्रो करने सीख जाना, ताकि आप अगर ग्रेनेड थ्रो करोगे तो उसमें अल्वारो की एबिलिटी और बोस्टन पेट की एबिलिटी आपको काफ़ी यूज़ में आने वाली है और आपके ग्रेनेड से फिर एनिमी का बचना मुश्किल हो जाएगा। तो ये तो था मेरा कैरेक्टर Skill combination, साथ ही में मेरा ओपिनियन। आपकी ओपिनियन क्या है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताना। आपके कमेंट का मैं वेट करता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।